दर्श कान्दा स्वागत है जी साठी एंटर्टीन्मेंट जोन दिविच चमकीले ते फिल्म बनोन वारे इम्तियाज अली की केंदेने एसी तानु दसांगे स्टोरी दिविच पंजाब दे मरहूम गायक अमर सिंग चमकीला होते वी ओफिल्म बना रहे हैं इस फिल्म से ने पंजाब दे पंजाबिया नाल सांच तो लावा उनाने मरहूम लोग काई का गुर्मीत पावा बारे वी गल कीती है बीबी सी पंजाबी दे नाल उनाने खास गल बात कीती क्योंकि तोऑ दियां फिल्माविच जां फिल्मा दे गानेया विच अक्सर पंजाब दर यूदा है। इस दा जवाब देन देयां, इम्तियास ने कीहा कि पंजाब मेरे लिए एक एनिग्मा है। 90-जी विच पेली बार पंजाब गए इम्तियास। पर जद भी उना दा पंजाब जान दा सबब बनेया था उना ने हमेशा पंजाब दी हवा विच कुछ खास महसूस किता ते ओ इसनू लखी सामझते ने उना नू हमेशा पंजाब तो कुछ ना कुछ प्रापत होया जाबता है उदास देने की ग्रिगेरियस सोसाइटी पंजाब दी पोईटरी, म्यूजिक एन्ने ताकतवर ने एथोदे किसे एन्ने मशूर ने सुकुल मिला के पंजाब जे एक डाइनमिजम है जो बहुत अट्राक्टव है नाबे दी एक फिल्म दी शूटिंग नूँ याद कर देयां, अम्तियाज ने दस्या की शूटिंग विच कुछ लोग आके बैजान दे सी अना विचो एक आदमी एहो जा सी, जो बिन मंगे बणिया सलाहा देन दा सी, ते बोलबानी भी थोड़ी अजीब सी जदो उसनों सेट तो बाहर कड़िया गया ता उन्हें उम्तियाज नूँ जाके कहा कि किस कॉमिनिटी च कहजा पहरावा होना चाईदा है, वो एस वारे गाल कार रहा है उस तो बाद इम्तियाज ने उस इंसान नो उस फिल्म च अपने लिए कंसल्टेंट बना लया, मरहूम गायक चमकीले थे, फिल्म बनाओन वारे पुछन थे, उन्हाने जवाब दिया कि हाले ओ इस ते काम कर रहे ने, कुछ समा काम करन तो बाद ही ओ दस सकंड गे कि ए मुम किन होगा या नहीं, क्योंकि मरहूम गायक चमकीला एक बहुत ही इंफ्लेंशिल पस्नालिटी सी, मलेर कोटला तो इरशाद कामिल नाल अपनी सांज बारे दास्दे होये, इम्तियाज ने कहा कि उन्हादी मदद नाल वो काफी चीजां अपनी फिल्म चे पेश कर पाए, जि गुरमीद बावाजी दे नाल अपनी पुराणी सांज बारे दास्दे होनाने कहा कि फिल्म हाइवे विच जुगनी तो बाद पटाका गुड़ी गाना उन्हादी इंस्पिरेशन तो ही बढया सी, ते ओ उन्हादी आठ दे किन्ने कुमरीद ने, ते उन्हादी मौत तो पह काफी अच्छा समावतीत किता सी, सो एंटर्टेन्मेंट तो जुड़ी जरूरी खबरा नहीं जुड़े रहो साड़ी चानल देना साशिकार